जय हिंद दोस्तों, मैं आयुष सिंह आपका अपने YouTube channel inter dog club में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप में से कई लोगों लोगों का एक ये क्वेश्चन था कि क्या हम अपने dog को fish दें और अगर हम देते हैं तो उसे हम किस तरह से दे सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि fish dog के लिए हेल्दी तो है, लेकिन उसके देने के प्रोसेस पे डिपेंड करता है कि dog उसे कैसे कंज्यूम करेगा और क्या इफेक्ट उसके बॉडी पे आएगा। तो आमतौर पे जितने भी नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो अभी ठंड के दिनों में ज़्यादा नॉन वेज को प्रेफर करते हैं, तो उनके पास एक अच्छा ऑप्शन रहता है कि वो अपने dog को fish या चिकन दे सकते हैं। तो चिकन तो आप आमतौर पर देते ही हो, तो आज हम बात करेंगे कि क्या fish को अगर हम dog को देते हैं तो क्या उस वो अच्छे से डाइजेस्ट कर पाएगा, उनके बॉडी में इसका क्या इफ़ेक्ट होगा। तो सबसे पहले बता दूं कि fish जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। नॉर्मली जो हम खाते हैं उसमें क्या होता है कि उन उनमें उनके अंदर में कांटे होते हैं और हम तो इंसान हैं, उसे हम अच्छे से कांटे को हटाकर खा लेते हैं, लेकिन अगर हम डायरेक्ट dog को देते हैं तो वो उसे डायरेक्ट अगर निगलता है तो उनके गले में जाकर फंसने का वो चांस है, और वो कांटा अगर dog के गले में फंस जाता है तो डायरेक्ट उस, उसका एक लास्ट ऑप्शन है कि वो ऑपरेशन से ही ठीक हो पाएगा, मतलब उसका सर्जरी करना पड़ेगा। वो एक बहुत ही मेजर प्रॉब्लम हो जाता है और आगे जाके dog को बहुत ही प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले अगर आप मीट शॉप पर जाते हो या चिकन शॉप पर, तो वहाँ आपको fish के लिए एक मतलब अलग से उनको बोलना है कि आप उसे बोनलेस fish दो। fish का जो पीस रहेगा वो बोनलेस रहेगा, जिसमें कि कांटे नहीं होंगे। एक ना एक तो उसमें कांटे रहेंगे ही, तो उसको आप क्या करना है, घर में लाकर उसे अच्छे से निकाल लो। और इसमें एक नया आपको एक मन में सवाल आ सकता है कि क्या हम उसे बॉईल करके दें या हम, हम उसे जैसे अपने लिए पकाते हैं उस तरह पका कर दें। तो रॉ fish तो कभी अपने dog को मत देना, क्योंकि उसमें आपको पता नहीं होगा कि उसमें कांटे कहाँ हैं और आपका dog उसे डाइजेस्ट भी नहीं कर पाएगा। आपको क्या करना है कि उसे अच्छे से पानी में बॉईल करना है और उसमें जो पानी होंगे वो भी आप अपने dog को दे सकते हो, क्योंकि dog के dog के बॉडी में एक ओमेगा फैटी एसिड का जर, की ज़रूरत होती है, जो कि आपको ये fish से मिलेगा। और ये ओमेगा फैटी एसिड जो होता है वो आपके dog के हेयर ग्रोथ को कंट्रोल करता है और, और बोल सकते हैं कि हेयर ग्रोथ को इन्हेंस करता है। वो आपके dog के बॉडी में एक अलग से लेयर बनाता है जो कि dog के स्किन और उसके हेयर के कांटेक्ट को बढ़ा कर रखता है और उसके बॉडी में और उसके बॉडी के हेयर में एक अलग साइन प्रोवाइड करता है। तो ये बहुत ही एक ज़्यादा बेनिफिशियल है आपके dog के लिए। और उसे आप बॉईल करके उसे नॉर्मली फीड में दे सकते हो, उसके किसी भी खाने में ऐड कर सकते हो। आपको सिंपली उसे बॉईल करके उसे अच्छे से तोड़ कर देखना है, हटा हटा कर देखना है कि उसमें कहीं छोटे पार्ट तो कांटे के तो नहीं हो गए। अगर उसमें बचे होंगे तो आप उसे अच्छे से निकाल कर और अपने dog को दे सकते हो। और ये टाइमिंग बता दूँ तो आप उसे अपने dog को अगर मॉर्निंग के टाइम में दो तो, तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि मान के चलो अगर आपके dog के dog को कुछ डाइजेशन प्रॉब्लम भी आता है तो आप पूरे दिन में आप उसे एनालाइज कर सकते हो कि उसे क्या प्रॉब्लम हो रहा है। अगर प्रॉब्लम हो रहा होगा डाइजेशन प्रॉब्लम तो आप उसे नॉर्मल कोई भी गैस का सिरप दे के उसे ठीक कर सकते हो। अगर रात में देते हो तो वो लॉन्ग टाइम रहता है, जिसके कारण आपको रात में पता नहीं चल पाएगा कि आपके dog को क्या प्रॉब्लम हो रहा है और आप उसे समझ भी नहीं पाओगे, जिससे कि dog को ज़्यादा दिक्कत हो सकता है।
तो अब हम बात करते हैं कि fish के क्या क्या फ़ायदे होंगे dog के लिए। तो सबसे पहले कि fish में ओमेगा फैटी एसिड पाया जाता है, जो कि बता दिया मैंने कि उनके बॉडी हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है, फ़ायदेमंद है। दूसरा, उसमें विटामिन डी होता है। आमतौर पर ठंडी के दिनों में धूप नहीं निकलते हैं, जिसके कारण हम अपने dog को बाहर नहीं ले जा पाते और उनके हेयर ग्रोथ में भी कुछ दिक्कत आ सकती है अगर उनके शरीर में विटामिन डी नहीं रहा। और अगर आप इजीली उसे fish देते हो तो उससे क्या होगा कि उसे सैचुरेटेड विटामिन डी मिलेगा, जिससे कि वो इसी ईजिली डाइजेस्ट कर लेंगे और वो अपने ग्रोथ को भी इन्हेंस कर पाएंगे। और लास्ट का उसमें एक रहता है कि ओमेगा थ्री ओमेगा थ्री एक प्रोपोर्शनल में रहता है, जो कि dogs के ग्रोथ को dogs के ग्रोथ को और उसके एंटीबॉडी को बूस्ट करते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को आगे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसका नोटिफिकेशन बेल ऑन करें ताकि आपको इस तरह का वीडियो के वीडियो का हेल्प आगे मिलता रहे। Thank you.